Assalam my you tube femily, कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकदम ठीक हूँ। और आज मैं बनाने जा रही थी mutton ka korma, तो मैंने सोचा चलिए जी आप लोगों को भी दिखाते हैं कि किस तरीके से मैं बनाती हूँ। तो यहाँ पे mutton korma बनाने के लिए जो है ना मैंने वन के जी के करीब मटन लिया है और इसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है, क्योंकि मटन है या चिकन है, इन सब चीज़ों को अच्छे से वॉश करना चाहिए। और साथ ही मैंने इसे जाली वाली डलिया में निकाल दिया है ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी जो है ना वो सारा निकल जाए। और तड़के का सामान मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज कट करा है, तीन तेज़पत्ते लिए हैं, चार पाँच लौंग सॉरी काली मिर्ची थी, दो लौंगें थी, जायफल था, जावित्री थी, थोड़े थोड़े से मैंने इनके टुकड़े ले लिए थे। और दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया था। और ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें मैंने प्याज, जो भी मैंने आपको गरम मसाले दिखाए थे वो सब कुछ मैंने ऑयल के अंदर डाल दिए हैं। और मीडियम गैस पे ही जो है ना हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन हम इसे अच्छे से करेंगे। और इसके बाद जो है ना हमें इसे ऑयल से बाहर निकाल लेना है ताकि हमें जो है ना इसका पेस्ट बना के तैयार करना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज गरम मसाले अच्छे से फ्राई हो गए थे, मैंने इसे निकाल लिया है, साइड से कर देते हैं। यहाँ पे मैंने इसमें ऑयल है, ऑयल इसमें सही है जितना मुझे चाहिए था। अब हम इसके अंदर डालेंगे गोश्त के पीसेस को और साथ ही मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट जो है ना वो आपको तो पता ही है, चिकन है या मटन है, बीफ है, इसके अंदर जाता ही जाता है। तो यहाँ पे मैंने गैस को अभी हाई फ्लेम पे रखा है और इसको जो है ना हम अदरक लहसुन के पेस्ट को मटन के साथ अच्छे से ए, मतलब भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन के पेस्ट का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। और बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको ये mutton ka korma बनाना बता रही हूँ, लेकिन बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा बन के ये एकदम तैयार होगा। और यहाँ पे जब तक हमारा मटन अच्छे से और मतलब अदरक लहसुन के साथ भुन रहा है, यहाँ पे मैं मसाले दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने क्या-क्या मसाले लिए हैं। यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिया, एक चम्मच मिर्ची, आधा चम्मच हल्दी और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने लिया है। और यहाँ पे हम इसके अंदर अब मसालों को ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इस टाइम पे हमें गैस को जो है ना हाई फ्लेम नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे रखना है। और थोड़ा सारा हम इसके अंदर पानी डाल के मटन को बहुत अच्छे से मसालों के साथ भून लेंगे। जितना हम मटन को भूनेंगे उतना ही टेस्टी हमारा ये कोरमा बनके तैयार होगा। और यहाँ पे आप लोग देखिए कितना अच्छा सा इसके ऊपर कलर आ गया है, एकदम अच्छा कलर आया है, जैसा कोरमे का कलर होना चाहिए। और बस इसी टाइम पे क्योंकि मटन अभी हमारा गला नहीं है, मटन कच्चा है, तो इसे हमें जो है ना गलाना है तो इसके लिए हमें इसके अंदर पानी डालना होगा ताकि मटन हमारा अच्छे से गल जाए। और मीडियम गैस पे ही मैंने इसको रख के मसालों के साथ बहुत अच्छे से मैंने इसको भून लिया है ताकि इसके मसालों का कच्चापन भी ना ख़त्म हो जाए। और यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से इसके जो है ना कलर आया है, ऑयल भी देखें आप लोग कितना अच्छा इसके ऊपर आ चुका है। तो एक बार आप लोग मेरी रेसिपी से ज़रूर बना के देखना, बहुत ही इजी सिंपल तरीके की रेसिपी है, लेकिन बनता एकदम होटल जैसा ये मटन बनके तैयार होता है, बहुत ही डिलीशियस सा बनता है ये मटन। तो बस अब मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। मैं इसके अंदर मैंने एक गिलास लिया है, आधा गिलास मैं इसके अंदर पानी को ऐड कर दूँगी और अच्छे से मिक्स करके हम इसको जो है ना कवर करके इसमें मैं चार सीटियाँ ले लूँगी ताकि मटन जो है ना वो अच्छे से गल जाए। और देखो जी कितनी सिंपल रेसिपी है, कितने आसान तरीके से मैंने आपको ये mutton ka korma बताया है। अब बस अब हम इसे अच्छे से कवर करके इसके अंदर चार सीटी ले लेंगे। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करा करें, आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। और प्लीज़ कमेंट करके भी बताया करें कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे देखें मैंने इसके अंदर चार सीटी ले ली थी। चार सीटी के बाद जब मैंने इसको खोल के देखा था तो गोश्त जो है ना वो अच्छे से कुक हो चुका था, एकदम परफेक्ट, ये एकदम गल चुका था जितना मुझे चाहिए था। और मटन को तो मैंने पहले ही मसालों के साथ अच्छे से भून लिया था, लेकिन अभी मैं इसे दो तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे रख के इसे अच्छे से और भूनूंगी। और पिसा हुआ गरम मसाला मैं इसके अंदर ऐड नहीं करूँगी क्योंकि मैंने साबुत गरम मसाले लिए थे जिसे मैंने प्याज के साथ फ्राई करा था। तो इसी टाइम पे जो हमने गरम मसाले प्याज का पेस्ट बना के रखा है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसका फ्लेवर जो है ना मटन के अंदर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत बढ़िया इसका फ्लेवर आता है। तो बस इसे डालने के बाद जो है ना हमें गैस अभी हाई नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। और वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कर लीजिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, फुल वॉचिंग के साथ ही आप लोग मेरी वीडियो को देखना। बहुत छोटी सी वीडियो है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, बहुत छोटी सी रेसिपी है, लेकिन रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है ये। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने केवड़ा वाटर लिया है। ये बहुत ही अच्छा जो है ना मटन के अंदर बहुत अच्छा जो है ना इसका फ्लेवर आता है। तो मैंने बस एक दो ड्रॉप्स ही इसके अंदर केवड़ा वाटर का ऐड कर दिया है और हम इसे डालने के बाद अच्छे से ऐसे ही मिक्स कर देंगे। और केवड़ा वाटर डालते ही संग ना इसमें इतनी अच्छी सी जो है ना खुशबू निकलने लगी है कोरमे के अंदर, एकदम बिल्कुल रेडीमेड जैसा जैसा हम लोग होटल से मंगा के कोरमा खाते हैं ना, सेम टू सेम वैसी ही ये कोरमा बनता है। तो एक बार आप लोग ज़रूर अपने घर में बनाइए और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो बस मटन अच्छे से एकदम कुक हो चुका है, ऑयल देखिए कितना परफेक्ट इसके ऊपर आ चुका है। तो बस मुझे इसके अंदर थोड़ी सी ग्रेवी करना है, ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखनी है मुझे, बहुत कम ग्रेवी रखनी है।
और यहाँ पे देखें जो हमने इसके अंदर पानी डाला है ना, वो पानी को भी हमें अच्छे से बॉईल कर लेना है। तो बस अब मैं इसे कवर करके रख दूँगी। इसके बाद जब ये प्रेशर कुकर का प्रेशर निकल जाएगा तभी मैं आपको सर्विंग करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखें मैंने सर्विंग डिश ले ली है और इसके अंदर मैंने mutton ka korma सर्व कर दिया है। आप लोग इसका फ़ाइनल लुक देखिए, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार ये mutton korma बनके तैयार हुआ था। और इस mutton korma को आप जो है ना ज़ीरा राइस के साथ खाइए, आप इसे नान के साथ खाइए, आपको बहुत ही लाजवाब ये mutton korma लगेगा। तो आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ अपना फीडबैक देकर आप लोग मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों को कैसी लगी mutton korma की रेसिपी। और लाइक भी कर दिया करें प्लीज़ वीडियो को, आप लोग लाइक करा करें। चले जी फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।